जारकन के मुख्यमंत्री हिमनस्वरण के 49 जन दिन के मौके पर बोकारो में जियम्म कारकर्टाउ ने बोकारो सदर अस्पिताल में मरीजों के बीच किया फलका वित्रन साथ हें केक काटकर मनाया मुख्य मंतरी का जन्व दिन इस दोरान बोकारो जेमेम जिलाद ध्यक्ष हीरालाल मांजी के नित्रत में पड़ी संक्या में कारिकत तब बोकारो सतर अस्पिताल पहुंचे बुकारो जिराल ध्यक्ष हिरालालमाजी ने कहा कि आज मुख्य मंतरी हिमन स्वरिन जी का जनुदीन है और काफी खुशी का दिन है ऐसे में हम लोग उनके जनुदीन को बड़े ही हर्सुलाद से मना रहे हैं उन्होंने कहा कि जिस दीन से उन्होंने ज्ञारकन में विकास का काम किये हैं ऐसे में लोगों के बीच खोसी का माहौल है आज ज्ञारकन प्रदेश के मसीहा लोगपिरिये मुकमंतरी मानिया हेमन सोरें जी का उन्चस्वा जनन दिन के इससे अवसर पर बोकारों सदर हस्पिताल में जितने भी यहां मरीज है वो सारे मरीजों से मिलते हुए और उनका जो है हाल चाल लिया गया और चुकि हॉस्पिटल का जो है बेवस्था भी हम लोग देखें और खास करके बोकारों में जिस तरह का आप देख रहें सदर हस्पिताल में जो बेवस्था यहां डेली जो है 500 से उपर पेसंट आकर जो है यहां इलाज करवाते हैं और स्वस्थ होकर जाते हैं यहां का जो बेवस्था है बिल्कुल बहुत उचित धंग से इलाज होता है और तमाम जितने भी डॉक्टर्स हैं सारे लोग ढंग से पेसंट को देखते हैं और निश्चित रुप से आज जो है चुकि मान्ये हिमद बाव का जनम दिन के इस अउसर पर हम लोग बाबा भोले नाथ से यह कामने करते हैं कि वह स्वस्थ रहे और उनको लंबी उमर दे और जारखन प्रदेश का इस तरह का व से निश्चित रुप से आने वाला जो विधान सवा चुनाव है एक एक काजकरता उनके लिए काम करेगा और निश्चित रुप से पुरा एक बार फिर से मुखमंतरी के रूप में पूरे जहारखन की एक एक जनता देखना चाहती है और चुकि आप लोग अच्छी तरह ज देना विश्थापितों के लिए बेवस्चित तरीके से उस पर विचार करना निश्चित रुप से यह काफी शरानिया है और इस तरह का मुखमंतरी जो एक एक आदमी से वन टू वन मिलता हो और उनकी समस्या का समाधान करता हो ऐसा मुखमंतरी कहा मिलेगा निश्चित और एक एक जो है बहंड और एक एक युवाओं का और एक एक हमारे जो भी बुजूर्ग है उनका सेवा करते रहे दन्यवाद देखा जा रहा है कि आज मुखमंतरी जी का उन्चास्वा जनम दिन है और इसी अफसर पर जार्खन मुक्ति मुर्चा बुकारो जिला समीती उन हम लोग पाटी ओपिस में मनाने का काम किये हैं और उस अफसर पर आज सदर अस्पताल में मरीजों को फाल वगेरा हम लोग देने के लिए आये सभी से मिले भी उनका हाल चाल जाने कैसा इस्थिती में है और यहां के जो उपाधिशक है उनसे भी हम लोग बात किये जो पैस नतीजा है चाहे हस्पीटल हो चाहे स्कूल हो जो भी अन्य सरकारी संस्था है सभी जगों में ब्योस्था भहुत दुश्च दुरूस्थ है परनिश्चित तोर से उनका जो उन्चास्वा जनम दिन है इस पर हम लोग पूरे जारखन मुक्ति मोर्चा के कच करता आज उनके ज करते रहे और आज हम लोग यह परण भी लिये हैं 2024 में पुना उनको जो है मुख मंत्री हम लोग बनाने का काम करेंगे